हेलो साथियों, नमस्कार, गुड इवनिंग, जय हिंद, नमस्कार। कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं बहुत बढ़िया सब कुछ चल रहा होगा और तैयारी में लगे भी होंगे अच्छी तरीके से। हम लोग आज उसी सीरीज में, जैसे कि आप स्टैटिक्स का भी कर चुके हैं, तो डायनामिक्स का एक लेक्चर आपने पढ़ लिया और उस लेक्चर में हमने शून्य से शिखर तक यानी जीरो टू हाईएस्ट जितना भी कॉन्सेप्ट है जिससे क्वेश्चन बनता है वो सभी कुछ हमने उसमें डिटेल से आपको एक्सप्लेन करके बताया था, ठीक है ना। तो उम्मीद करते हैं कि उस लेक्चर को, यानी इसके लेक्चर वन को, लेक्चर टू आज है डायनामिक्स का, Projectile का, जिसमें से हमने horizontal motion, vertical motion, projectile motion सभी को बताया था कि कैसे सब चीज़ें निकालना है, कैसे डेरिवेट करना है, कैसे याद रखना है, किस तरीके के क्वेश्चन बनते हैं उसमें से। और डायनामिक्स में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है Projectile, प्रक्षेप, ठीक है ना। तो जब किसी पिंड को फेंकते हैं तो उसी को Projectile कहा जाता है। कितनी दूर जा रहा होगा वो, <clears throat> जितनी दूर जा रहा होगा वो रेंज होगा, जितनी हाइट जा रहा होगा मैक्सिमम हाइट है, जितने वेग से फेंका गया वो इसकी इनिशियल वेलोसिटी होगी। यहां पर इसमें से u cos theta horizontal होगी, कॉस अल्फा यहाँ। वर्टिकल की जब बात करेंगे इसमें से ये, तो जब वर्टिकल लेंगे इसमें तो वर्टिकल में हो जाएगा u sine alpha ये। अब इन्हीं रिलेटेड जितनी भी चीजें आप पढ़ चुके हैं, जितने भी कॉन्सेप्ट पढ़े हैं आप, फार्मूले पढ़े हैं आप, मेथड ट्रिक्स जो भी पढ़े हैं, उन्हीं का यूज अब आज के क्वेश्चन में हम लोग करते हैं, ठीक है ना। तो ये दोनों क्लास ही परफेक्ट हैं आपके लिए, लेक्चर वन एंड लेक्चर टू, जिसमें से क्वेश्चन नंबर वन से शुरू करते हैं हम। और इसमें मैंने उन क्वेश्चंस को रखा है जो प्रीवियस ईयर में आ चुके हैं। अब श्योर है कि प्रीवियस ईयर के बाद जो है अगर दूसरे क्वेश्चन आएंगे तो यही मेथड, यही कॉन्सेप्ट, सब कुछ ऐसे रखना है, मॉडरेट होगा या फिर उल्टा पुल्टा बदलेंगे, लेकिन प्रोसेस यही रहेगा। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि प्रक्षेप का परास महत्तम ऊंचाई के बराबर है, यानी horizontal range is equal to maximum height. तो जब इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करने जाएंगे तो आपको एक सेकंड में ही लिखना है कि r equal to h equal होगा। अब r की वैल्यू आपको पता होना चाहिए कि u square sine two alpha है अपान में g इक्वल टू यहां पर u square sine square alpha अपान में टू जी। अब g कैंसिल हो जा रहा है, u square cancel हो जा रहा है, ये होगा two sine alpha into cos alpha equal to sine square alpha upon two. तो फिर साइन स्क्वायर अल्फा कैंसिल हो गया, ये कॉस इधर लाइए, टू को इधर लाइए, तो tan alpha equal to four हो गया। इसका मतलब ये कि अल्फा इक्वल टू आ गया टेन इनवर्स फोर, ये आंसर हो गया। आपने देखा इसमें से एक भी देर नहीं लगी, पीजीटी 2021 का क्वेश्चन है, तुरंत हो गया। स्टैटिक्स और डायनामिक्स में दोनों मिलाकर के 10 से 12 क्वेश्चन आते हैं और बहुत ही आराम से कर सकते हैं। उनमें सबसे ज्यादा आने वाला टॉपिक है डायनामिक्स का Projectile, और सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं स्टैटिक्स का टॉपिक जिसको हम इक्विलिब्रियम कहेंगे, साम्य अवस्था, वो भी हम करा चुके हैं इसके पहले तीन लेक्चर में, आपने देखा होगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं जरा। कह रहा है कि 75 मीटर एक दीवार है और एक Projectile इस दीवार को सीधे पार करते हुए चला जाता है, ठीक है ना, यू वेग से जो है फेंक दिया गया है, ठीक, एंगल अल्फा पर फेंका गया है। यहां पर यह दीवार है एच जिसकी हाइट 75 है, इस दीवार की दूरी है 150 मीटर कह रहा है, तो 150 ये भी हो जाएगी ये तक पहुंचने में, ठीक है ना, ये भी हो जाएगा। ये मैक्सिमम हाइट है, ये वेग यू से फेंका गया है इसको, ठीक। अब हमारे पास दो चीजें दी है, हाइट दी है, हाइट का फार्मूला है U square sine square alpha upon two G and this is equal to 75, ये हो गया, ठीक। मैक्सिमम रेंज वो भी आपके पास है, U square sine two alpha upon में जी और इक्वल टू 300 है ये। अब इन दोनों इक्वेशन को डिवाइड कर देते हैं, इक्वेशन 1 एंड इक्वेशन 2। तो जब डिवाइड करेंगे फ्रॉम 1, ठीक है ना, 1 बाई टू, चाहे जैसे कर दीजिए आप, तो फिर ये हो गया U square sine square alpha upon g, h की वैल्यू है 1 को हम 2 से डिवाइड कर दे रहे हैं, U square sine two alpha upon g, ये हो गया। ये रेंज है, मतलब हमने क्या रखा है, हमने रखा है एच अपान आर, ठीक है ना, तो ये 75 और अपान ये 300, तो ये वन बाई फोर आ जाएगा। कुछ इसमें से कैंसिल हो रहा है उसको देखिए, जी और जी कैंसिल हुआ, U square U square cancel हुआ। अब बच क्या रहा है, <coughs> बच क्या रहा है, इसको उल्टा कर लीजिए, तो साइन टू अल्फा ऊपर ले आइए, ठीक है ना, साइन टू अल्फा को आप ऊपर ले चलेंगे, इसमें से साइन टू अल्फा इसके साथ हो जाएगा, ठीक है ना, इसके साथ ही, ठीक है, देख लीजिए, U square sine square alpha upon two g, ये है U square sine two alpha upon g, तो ये जी और जी कट गया, यू स्क्वायर यू स्क्वायर कट गया, तो अब बच रहा है sine square alpha upon sine two alpha, sine square alpha upon two, और ये टू के साथ ये भी हो जाएगा इंटू साइन टू अल्फा और इक्वल टू ये वन बाई फोर। तो ये टू और टू कैंसिल हुआ इससे, ठीक है ना। तो फिर साइन स्क्वायर अल्फा अपान में two sine alpha into cos alpha equal to one by two. तो ये टू और टू ये भी कैंसिल हो गया, ठीक है ना। तो ये बन जाएगा, साइन भी कैंसिल हुआ, तो tan alpha equal to one आ गया। इसका मतलब है कि अल्फा इक्वल टू कितना आ गया, 45। अब अगर अल्फा इक्वल टू 45 आया है, ठीक है ना, अल्फा इक्वल टू 45 यही पूछ रहा था, ये आंसर हो गया, ठीक है ना। अल्फा इक्वल टू कितना आ गया, 45 आ गया, ठीक है डियर। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, ये भी जीआईसी में पूछा गया था। अब इसमें से चार गुना कह दिया है, उसी कॉन्सेप्ट को इसने चार गुना में कर दिया। मतलब इसमें कह रहा है कि रेंज फोर टाइम्स है हाइट का ये, तो फिर यहाँ रखेंगे आप U square sine two alpha upon g equal to four times U square sine square alpha upon में टू जी, ठीक है ना। आप देख रहे हैं डियर कि जो इसके पहले का लेक्चर था उसमें हमने भरपूर पूरा का पूरा एक, एक जो है डेरिवेशन निकालना, याद कराना, सब चीज़ें सिखाया था। और हमने कहा था कि उन्हीं से क्वेश्चन सब पूरे बनते हुए चले जाएँगे, कोई भी ऐसा नहीं होगा कि एक भी क्वेश्चन बाहर का भी तक आया हो, जितने भी एग्जाम में हो चुके हैं क्वेश्चन। और आगे फिर उन्हीं से बना करके घुमा के ही देना है, कोई नया भी बनाएँगे तब भी कॉन्सेप्ट वही लगेगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जी और जी कैंसिल हुआ, ये जी और जी कैंसिल हुआ, U square U square cancel हुआ, ये टू से टू कैंसिल हो गया, तो ये हो जाएगा two sine alpha into cos alpha equal to two sine square alpha. ये टू और टू कैंसिल हो गया, ठीक है ना, ये और ये भी कैंसिल हो गया, तो फिर यहाँ पर वही वैल्यू आ गई, टेन अल्फा इक्वल टू हो जाएगा वन, तो अल्फा इक्वल टू फोर्टी फाइव, ये आंसर आ गया।
ठीक है ना, चार गुना ऊंचाई जो है बराबर था, तब ये वैल्यू आ गई 45। ठीक, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन में कह रहा है कि एक पिंड ऊपर से गिर रहा है, गिर रहा है ऐसे यहाँ पर, तो u इक्वल टू जीरो से गिरा, टी वन पर पहुंचा तो कितनी दूरी है, है ये, कितनी दूरी चला ये, यानी कितनी दूरी चला H one. T two second पर पहुंचा तो कितनी डिस्टेंस चला एच टू, टी थ्री पर पहुंचा तो कितना डिस्टेंस चला एच थ्री, ये निकालना है हमें। तो फिर फार्मूला कौन सा यूज करेंगे, जो इसके पहले लेक्चर में हम आपको करा चुके हैं। टी में सेकंड में चली गई दूरी, h equal to U plus half G two T minus one, इसका यूज करिए। At T one equal to one, H one आ जाएगा, ये जीरो हो गया, ठीक है ना, u इक्वल टू जीरो है, plus one by two G two into one minus one, तो जी बाई टू आ जाएगा। At T two equal to two करना है, ठीक है ना, तो h equal to zero plus one by two G two into two minus one, तो three by two G. T three equal to three करना है, तो h equal to zero plus one by two G two into three minus one, तो ये हो जाएगा फाइव जी बाई टू, ये हो जाएगा, ठीक है ना। अब जी बाई टू तो सभी में है ना, तो हटा दीजिए उसको, तो फिर ratio H one ratio H two ratio H three equal to आ जाएगा वन थ्री फाइव, ये इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। बड़े आराम से, ये टीजीटी में आया था देखिए, है ना, हालांकि इतना छोटा नहीं है, थोड़ा सा तो लिखना ही होगा, तो मैथ में तो श्योर है कि कुछ ना कुछ लिखना पड़ता है, कुछ डायरेक्ट होते रहते हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाइए। कह रहा है यू इस तरीके से फेंका गया कि इसका परास महत्तम ऊंचाई का दो गुना है। क्वेश्चन में ये बोल रहा है कि r equal to two H है, तो फिर r की वैल्यू आपको पता है u square sine two alpha upon में g equal to u square sine square alpha upon two g. ये जी कैंसिल हुआ, यू स्क्वायर कैंसिल हुआ, तो two sine alpha into cos alpha equal to sine square alpha, ये स्क्वायर कैंसिल हुआ, तो फिर tan alpha equal to two आ गया। अब tan alpha two upon one मान लीजिए, तो जब टू अपान वन लेट करेंगे इसमें डियर, तो ये परपेंडिकुलर है और ये है क्या बेस, तो हाइपोटेनस आ जाएगा रूट फाइव टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर। अब परास पूछा है ना, ये क्वेश्चन में ये परास पूछ रहा है, तो फिर हमें जरूरत है इसकी। क्या जरूरत है कि हम साइन अल्फा निकाल लें। साइन अल्फा का मतलब परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनस, तो two upon root five. Cos alpha किसके equal, one upon root five. ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि हमारे पास जो आर की वैल्यू है वो देखिए two sine alpha cos alpha होगा, क्योंकि आर इक्वल टू हमें निकालना है u square two sine alpha into cos alpha और अपान में जी। तो u square into two into two upon root five into one upon root five और अपान में जी। तो ये हो जाएगा डियर, दो दूनी चार हो गया, four u square upon five g, ये इसका आंसर हो गया। ठीक है, ये इसका आंसर आ गया डियर, ऑप्शन डी इसका आंसर हो गया। पीजीटी 2021 में ये भी था। ठीक, जब मतलब इसने क्या किया कि r इक्वल टू टू एच तो बता दिया, <clears throat> ठीक है ना, r इक्वल टू टू एच बता दिया इसने, लेकिन इसने एंगल ना पूछ करके पूछ लिया कि फिर रेंज ही निकालिए आप। तो फिर हमें अल्फा की वैल्यू चाहिए, साइन अल्फा कॉस अल्फा की, बस वो वैल्यू निकाल करके आपको रख देना है। ठीक है ना, टेन अल्फा आ गया है तो साइन अल्फा भी आ जाएगा, कॉस अल्फा भी आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, एक पत्थर को ऊपर की ओर छह सेकंड के पश्चात फेंकने वाले ने पकड़ लिया, तो फेंकने के दो सेकंड पश्चात पत्थर का वेग क्या रहा होगा, जी नाइन पॉइंट एट है। तो जरा सोचिए, किसी ने फेंका या आपने ही फेंका, यहाँ पर फेंका आपने, ऊपर तक गया, अब आपने यू वेग से फेंका इसको, आपने यू वेग से फेंका है, ऊपर की ओर फेंका तो कोई ना कोई वेग तो होगा ना, तो यू वेग से फेंका, लेकिन जब यहाँ पर पहुँचे तो v इक्वल टू जीरो हो गया। फिर वापस, वापस यहाँ से फिर आया और आपने पकड़ लिया, यहाँ पर पकड़ लिया, तो ऊपर से नीचे आने तक में छह सेकंड लगा, तो थ्री सेकंड तो जाने में हो गया और थ्री सेकंड वापस आने में हो गया। ठीक है ना, थ्री सेकंड वापस आने में हो गया। एक कॉमन सी बात है कि जितना देर ऊपर जाने में उतना देर वापस आने में जो है। तो फिर कौन सा फार्मूला लगाया जाए, कौन सा फार्मूला लगेगा डियर इसमें, v equal to u minus G T, ये लगा, जिसमें ऊपर जा v तो जीरो हो गया, u निकालना है हमें और जी टी, तो t की वैल्यू हमारे पास है, तो zero equal to u minus g into three, तीन सेकंड में ऊपर पहुंचा ये, तो u equal to three g आ गया।
इस वेग से, इस वेग से आपने ऊपर फेंका है इसको, तो कह रहा है दो सेकंड बाद वेग क्या होगा ना, तो फिर, फिर वही फार्मूला लगाएँगे आप इसमें, b equal to U minus G T. तो b इक्वल टू, अब u की वैल्यू आपको पता है थ्री जी है, दो सेकेंड, अब t इक्वल टू टू रखना है आपको, तो टू जी हो गया, तो g आ गया, g मीटर पर सेकेंड, यानी ऑप्शन ए हो गया। <clears throat> ठीक है डियर, तुरंत हो गया क्वेश्चन ये, ऐसे करना था आपको, सेकंडों में हो जाते हैं क्वेश्चन। बस याद रखिए कि जब किसी पिंड को आप ऊपर फेंक रहे हैं, जितने वेग से आप फेंक रहे हैं फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, तो हम u minus G T equal to B का फार्मूला लगा देंगे, ठीक है ना, उससे वेग आ जाता है। जितना समय ऊपर जाने में उतना ही समय वापस आने में भी लगा वहीं तक, तो फिर जितने समय पर वेग पूछ रहा हो उतना ही टाइम रख देंगे टी इक्वल टू, तो दूसरा तुरंत आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन में कह रहा है कि राम एक गेंद को ऊर्ध्वाधर दिशा में 40 मीटर तक फेंक सकता है, तो गेंद को क्षैतिज दिशा में कितना फेंक सकता है? ऊपर की ओर ये 40 मीटर फेंक सकता है, ठीक है ना, तो क्षैतिज दिशा में कितना फेंकेगा? तो मैक्सिमम हाइट है 40, मैक्सिमम हाइट कितनी है? 40 कह रहा है, तो फिर हॉरिजॉन्टल रेंज जो है आपको निकालना है इसमें। क्वेश्चन में ये कह रहा है कि अगर राम ऐसे फेंकता है इसको 40 मीटर, ठीक है ना, 40 मीटर, तो अगर ऐसे फेंक रहा हो, ठीक है ना, ऐसे फेंक रहा हो यहाँ, तो ये कितना होगा, ये आपको निकालना है, ये आर आपको फाइंड आउट करना है, यहाँ से यहाँ तक में कितना जो उसने फेंका, ठीक है, तो 40 मीटर ऊपर जा रहा है, ठीक है ना, और रेंज, ठीक है ना, मैक्सिमम डिस्टेंस कितनी होगी, तो आपको पता है कि आर मैक्सिमम तब होता है जब यू स्क्वायर अपान हम जी लिखते हैं, U square upon G. Question में लिखा है कि ऊर्ध्वाधर ऊंचाई 40 मीटर तक जा सकती है ये, ठीक है ना, इसका मतलब है <clears throat> एच इक्वल टू 40 और ये है 40 equal to U square sine square alpha और अपान में कितना, टू जी, ये वैल्यू है इसमें से, ठीक है।
तो फिर इस टू को इधर लाइए। अब मैक्सिमम हाइट है तो अल्फा तो 90 होगा ना यार, जब ऊपर की ओर ही फेंक रहा है तो अल्फा तो 90 होगा। तो फिर यू स्क्वायर अपान जी की वैल्यू आ गई 40 दूनी 80, ये वैल्यू आ गई और ये हो गया 80 मीटर, ये इसका आंसर हो गया। ठीक है ना, समझ में आया? क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि ये ऊपर की ओर 40 मीटर फेंक सकता है, जब ऊपर की ओर फेंक रहे हो तो अल्फा तो जीरो हो गया भाई। तो मैक्सिमम हाइट में जहां साइन अल्फा था, साइन स्क्वायर अल्फा, वहां 90 रखा तो 1 हो गया, तो केवल U square upon two G बचा 40, तो U square upon G equal to कितना आ गया, 80 आ गया। मैक्सिमम रेंज कितना होता है, यू स्क्वायर अपान जी होता है, क्योंकि साइन टू अल्फा 1 हो जाएगा, तो 80 इसका आंसर हो गया। पीजीटी 2021 में था, देख लीजिए घूम फिर करके कितने क्वेश्चन आ गए। अभी तक मैं आपको गिनाऊं थोड़ी देर के लिए जरा, तो देख लीजिए, आप खुद समझिए, अंदाजा लग जाएगा आपको अभी आज। पहला क्वेश्चन 2021 का, दूसरा क्वेश्चन 2021 का, ठीक है ना, दो, 2021 का पीजीटी का, तीसरा क्वेश्चन 2021 का, चौथा क्वेश्चन 2021 का, ठीक है ना, पांचवा क्वेश्चन 2021 का, ठीक, छठवां क्वेश्चन ये 2021 का, फिर से आ गया एक और। कितने क्वेश्चन है यार, अब अंदाजा लगाइए है इंपॉर्टेंट कि नहीं, सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चन। क्वेश्चन में कह रहा है कि एक पॉइंट चालीस मीटर प्रति सेकंड वेग से 60 अंश के कोण पर फेंका गया, तो पिंड का वेग जब वो महत्तम ऊंचाई पर होगा, महत्तम ऊंचाई पर 40 मीटर प्रति सेकंड से 60 अंश के कोण पर फेंका गया है, महत्तम ऊंचाई पर हॉरिजॉन्टल हो जाता है, ये हम आपको बता चुके हैं। महत्तम ऊंचाई पर हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी मिल जाती है, ये आपको कल की क्लास में मैं पूरा डिटेल से आपको बता चुका हूं, ठीक है ना। फिर भी फिर से मैं सब चीजें एक्सप्लेन कर दे रहा हूं। 60 डिग्री के एंगल पर फेंका है, 40 मीटर पर सेकेंड वेग से जो है, ठीक है ना, ये u इक्वल टू, और कुछ समय बाद यहां पर है वो महत्तम ऊंचाई पर, तो जब महत्तम ऊंचाई पर है इस जगह, महत्तम ऊंचाई यहां पर है, ठीक, ये h है, इस पॉइंट पर है, तो इस पॉइंट पर u cos अल्फा लगेगा, क्योंकि इधर भी u cos अल्फा है, ठीक है ना। और जो है इसकी हॉरिजॉन्टल कंडीशन ये, ये कितना होगा, u sin अल्फा, ये होगा। अल्फा की वैल्यू कितनी है, 60 डिग्री है, ठीक है ना। u की वैल्यू कितनी है वो आपके पास है, हमें निकालना क्या है, सिंपल सा क्वेश्चन, ठीक है ना। अब ये सब एग्जाम में नहीं बनेगा, ठीक है ना डियर, ये एग्जाम में नहीं बनाना है ना, ये तो मैं, मैं अभी बनवा रहा हूं आपको, क्योंकि अगर मैं डायरेक्ट कर देता तो हो सकता है कि आप कहते कि सर समझ में नहीं आया, इसलिए मैंने पूरा स्थिति बता दी। लेकिन जब क्वेश्चन में कह रहा है कि महत्तम ऊंचाई पर, तो महत्तम ऊंचाई पर साथियों वर्टिकल वेलोसिटी जीरो हो जाती है, केवल हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी ही रहती है। ठीक, इसलिए u cos अल्फा हमें निकालना है और ये इक्वल टू है 40 इंटू कॉस 60, मतलब 40 इंटू वन बाई टू, मतलब 20 मीटर पर सेकेंड आंसर हो जाएगा। ऑप्शन बी आंसर होगा डियर इसका। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 9 पर। कह रहा है कि एक हवाई जहाज क्षैतिज वेग यू से एच ऊंचाई पर गिर उड़ रहा है। एच ऊंचाई पर यहां पर हवाई जहाज उड़ रहा है। अब इसने क्या किया कि यहां से एक पैकेट गिरा दिया। अब ये पैकेट आकर के उसी वेग से आगे आकर के गिरेगा ही। श्योर है कि जब आपने देखा होगा कि जैसे आप जो है बस से उतरते हैं, ट्रेन से उतरते हैं, तो जिस स्पीड से चल रही होती है उसी उसी तरफ में भागते हैं ना हम। तो अगर आप कार से जा रहे हैं, मोटरसाइकिल से जा रहे हैं, तो अगर किसी पत्थर को फेंकेंगे तो अगर कभी आप उल्टा फेंकेंगे पत्थर तो गड़बड़ा जाएगा। आप आगे की ओर फेंकेंगे, ठीक है ना, तो उतनी दूर आगे जाएगा गिरेगा, या छोड़ देंगे, जैसे ऊपर से आप सपोज करिए हाथ से छोड़ देंगे तो जहां आप छोड़ रहे हैं वहीं नहीं गिरने वाला है, कुछ दूर आगे जा करके गिरेगा। तो यहां पर क्वेश्चन में बोल रहा है ये कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ऐसे हवाई जहाज ये उड़ रहा है, कितने वेलोसिटी से, वेग यू से, यानी इस दिशा में यू एक्स, एक्स दिशा में डायरेक्शन यू एक्स है इसका, वेग यू से उड़ रहा है। यहां पर वो है ए पर गिरता है, यहां पर ऐसे डायरेक्शन में ये चला रहा है, ठीक है ना। अब एक बात और, यहां पर जो है आप अच्छे तरीके से जानते हैं कि b equal to b square equal to u square और प्लस टू जी एच, ये अब ये वर्टिकल में क्या वेग होगा इसका, यानी नीचे की ओर जा रहा है, यहां से उड़ रहा था, ये हॉरिजॉन्टल इसका वेलोसिटी है, एच ऊंचाई पर, एच ऊंचाई पर ये ऐसे उड़ जा रहा है, तो वर्टिकल इसका वेलोसिटी कितनी हो जा रही होगी। तो वेलोसिटी जब नीचे की ओर हम ले रहे हैं इसमें से डियर, तो जब नीचे की ओर लेंगे तो हमें यू निकालना है नीचे की ओर, ठीक है ना। तो जब नीचे की ओर ले रहे हैं, <coughs> ठीक है ना डियर, जब नीचे की ओर ले रहे होंगे तो जब हम जैसे ऊपर की यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर माइनस लगेगा, फाइनल वेलोसिटी इस जगह जीरो हो जाएगी, और जब फाइनल वेलोसिटी जीरो होगी तो यहाँ पर माइनस लेना है आपको, तो फिर वेग कितना आएगा, ये zero U square minus two G H, H ऊंचाई पर वेग इसका वर्टिकल वेलोसिटी में, तो U square equal to H आएगा, तो यू इक्वल टू आ गया रूट टू जी एच, ये आ जाएगा। अब इसका मतलब है कि इस डायरेक्शन में इसका जो वेग होगा यानी कि यू वाई, वो हो जाएगा रूट टू जी एच। अब इसमें दोनों क्षेत्र चल रहे होंगे ना, हॉरिजॉन्टल भी चल रहा है वर्टिकल भी चल रहा है, इसलिए रिजल्टेंट का यूज आपको करना होगा, ठीक है ना। यानी आपको जो है जब यहां पर पहुंचेगा तब वेलोसिटी कितनी होगी, ठीक है ना, तो फिर v इक्वल टू ये हो जाएगा u x square plus u y square, मतलब कि ये बन जाएगा root u square plus two g h, ये आंसर हो गया। इसको ध्यान रखना है आपको कि जब कोई भी ऊपर से पिंड को गिराया जाएगा तो उसमें दो वेग काम करेंगे, एक हॉरिजॉन्टल भी और एक वर्टिकल भी। तो वर्टिकल हमेशा यही होगा और हॉरिजॉन्टल जो भी गिवन होगा वो। <clears throat> नेक्स्ट पर आ जाइए डियर। अब कणों को एक ही बिंदु पर ऊपर की ओर फेंका जाए तो परवलय ही बनता है ना ये। ये भी देखिए 2005 में पीजीटी में आया था, कितना सिंपल। <clears throat> दीर्घवृत्त बनेगा नहीं, परवलय बनेगा नहीं, चक्र बने नहीं, एक पैराबोला ही बनेगा। नेक्स्ट पर आ जाइए। अब इसमें डायरेक्ट फार्मूले पूछ लिया, देखिए कि अल्फा कोण पर यू वेग से किसी Projectile को फेंका जाता है तो महत्तम ऊंचाई क्या होगी। महत्तम ऊंचाई क्या होगी dear, U square sine square alpha upon two g, ये आंसर हो गया। ये हो नहीं सकता, टू लगा है, इसमें भी टू नहीं है, इसमें टू अल्फा है तो होगा नहीं ये। ये तो डायरेक्ट हो गया, और डेरिवेशन भी मैं करा चुका हूं इसके प्रीवियस क्लास में। यहां पर आ जाइए, एक पत्थर को 100 मीटर ऊंचे स्तंभ से 9.8 मीटर पर सेकंड से क्षैतिज दिशा में फेंका जाता है, ठीक है ना। अब ये सेम ऐसा ही क्वेश्चन है जो अभी अभी आपने पढ़ा। 100 मीटर ऊंचा है ये, ठीक है ना, यहां से क्षैतिज दिशा में 9.8 मीटर से फेंक दिया गया। इस दिशा में यू एक्स इक्वल टू कितना है, 9.8 मीटर पर सेकेंड, ये हो गया। अब ये आकर के नीचे की ओर गिरेगा, यहां पर <clears throat> नीचे की ओर जब गिरेगा यहां ए बिंदु पर, तो इसमें डायरेक्शन नीचे की ओर भी वेग काम करेगा। तो अब जो है पिंड को फेंका गया है, ठीक है ना, इतने वेग से फेंका गया है, तो डेफिनेटली जब ये ड्रॉप हो रहा होगा नीचे ठीक है ना। प्रक्षेपण की कह रहा है एक सेकंड के बाद उसका वेग क्या होगा, तो जैसे ही आप एक सेकंड के बाद उसको जो है निकालेंगे आप, तो जी के अकॉर्डिंग ही चलेगा, ठीक है ना। एक सेकंड के बाद सपोज करिए यहाँ पर है, ठीक, तो एक सेकंड बाद इसका वेग नीचे की ओर गिरने पर 9.8 है, ठीक है ना। तो इस डायरेक्शन में भी इसका वेलोसिटी कितनी होगी, 9.8, यानी u y equal to 9.8 metre पर सेकेंड, एक शॉर्ट मेथड से, ठीक है ना। इस दिशा में फेंका गया, ठीक है ना, तो नीचे की ओर गिरेगा ना वो, तो अब तो अब नीचे की ओर गिरने में तो भाई सीधी सी बात है 9.8 ही काम करेगा ना, जी के अकॉर्डिंग ही गिरेगा नीचे की तरफ से, कोई ताकत तो लगनी नहीं है उसमें से। ये आप भी जानते हैं कि अगर फेंका गया है तो जी ही उसको गिरा रहा होगा। तो फिर बी कितना हो गया, रूट 9.8 स्क्वायर प्लस 9.8 स्क्वायर, तो ये आंसर आ गया b equal to 9.8 root two, ये आंसर हो गया। कहाँ है, ऑप्शन सी में, ये हो गया डियर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। कह रहा है कि एक कण द्वारा टी सेकंड में, अब ये देखिए इस टाइप के क्वेश्चन मैं आपको करा चुका हूं, फिर ये क्वेश्चन आ गया, कब पूछा गया था, टीजीटी में 2010 में। एस इक्वल टू है four T cube minus five T plus three, तो कह रहा है कि तीन सेकंड बाद वेग क्या होगा, तो फिर वेलोसिटी निकालने के लिए हम डी एस डी टी करेंगे, तो ये हो जाएगा twelve T square minus five at T equal to three, तो ये बनेगा ट्वेल्व इंटू थ्री का स्क्वायर माइनस फाइव, बारह नंबर एक सौ आठ आ जाएगा, एक सौ आठ माइनस फाइव तो वन हंड्रेड थ्री आ जाएगा, ये आंसर हो जाएगा। देखिए उसी मेथड जो इसके लेक्चर वन में हम बता चुके हैं, सब चीजें एक एक करके लगाते चले जाइए, क्वेश्चन आता हुआ नजर आता रहेगा आपको तुरंत ही। नेक्स्ट में ये तो मैं डेरिवेट करा चुका हूं आपको, ठीक है ना, कि एच ऊंचाई पर, एच ऊंचाई पर टी वन सेकंड पर था, दोबारा जो है उसी टी टू सेकंड पर उसी समय था, यहां पर था पहले टी वन पर, दोबारा फिर यहीं पर आ गया टी टू में, ठीक है ना। तो पहले ऊपर की ओर जा रहा था, तब यहां था, नीचे की ओर आ रहा था। तो फार्मूला किससे लगाना है हमको, हम कल डेरिवेशन में करा चुके थे, लेकिन फिर देख लीजिए आप, H equal to U T और minus half G T square, इसका यूज करना है हमें, टू का एलसीएम लीजिए तो टू एच हो गया, टू यू टी हो गया, माइनस जी टी स्क्वायर। इसमें से जी टी स्क्वायर इधर लाइए, टू यू टी हो गया, plus two h equal to zero. अब इसके दो रूट्स होंगे, has roots T one and T two, दो रूट्स हैं। अब टी वन और टी टू है, हमारे पास है क्या, टू जी टी, क्या है, G T square, G T square minus two U T plus two h equal to zero. तो सम ऑफ रूट्स क्या होगा, याद है आपको, अल्फा प्लस बीटा होता है, तो यहाँ पर T one plus T two हो जाएगा, माइनस बी अपान ए, तो टू यू अपान जी। इससे यू आ जाएगा हमारे पास one by two G T one plus T two, ये आंसर हो जाएगा यू का एक। अब प्रोडक्ट में आ जाइए, ठीक है ना डियर, ये मैं पिछले लेक्चर में भी करा चुका हूं, लेकिन फिर भी आप देख लीजिए इसको बढ़िया से, ठीक है। प्रोडक्ट, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स, ये क्या होगा, ये होगा T one T two equal to two h upon g आ जाएगा, तो एच इक्वल टू आ जाएगा one by two G T one T two, ये आंसर हो जाएगा। अब यही चीज यहाँ पर मिली हुई है, ये देखिए है, ये आंसर हो गया इसका। अगर वेग अभी तक नहीं पूछा है वेग, तो अगर कभी वेग पूछता तो आंसर हो जाता बी। हो सकता है कि नेक्स्ट एग्जाम में आपको ये मिल जाए। नेक्स्ट में आइए डियर। अब क्वेश्चन में कह रहा है कि एक समान कण एफ एक सीधी रेखा में घूम रहा है, तो दूसरे सेकंड में चली गई दूरी क्या, तो छोटा सा फार्मूला लगा देना इसको, ठीक है ना, सीधा फार्मूला कौन सा, S equal to U plus half F two T minus one, two T minus one. दूसरे सेकंड में कह रहा है तो put T equal to two, तो एस इक्वल टू हो गया U plus one by two into F into two into two minus one, ये हो जाएगा। बस वो रख देना है आपको। आप देख रहे हैं कि जितने भी क्वेश्चन बनते चले जा रहे हैं, बस आपको फटाफट रखना है और कैलकुलेट करके निकालते जाना है। तो ये हो जाएगा three by two U plus three by two F, ये आंसर हो गया।
ये आंसर हो गया डियर इसका। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। एक कण को क्षैतिज के साथ 45 अंश का कोण बनाते हुए यू दिशा में, वेग यू से दिशा में प्रक्षेपित किया गया। यही समय के बाद, कह रहा है ये कुछ समय के बाद, क्या लिख दिया है यार, कुछ समय के बाद, ठीक है ना, समय के बाद दिशा से समकोण पर गति करेगा तो वो टाइम क्या होगा। <clears throat> तो ये भी हमने डेरिवेशन आपको कराया था कि जब किसी भी प्रक्षेप को आप फेंकेंगे, ठीक है ना, आपने यू वेग से इस दिशा में फेंक दिया, ठीक है ना, यू वेग से अल्फा एंगल पर 45 कह रहा है इसमें से 45 पर आपने वेग यू से फेंक दिया, कुछ समय बाद ये पिंड यहाँ पर है, यहाँ गया, यहाँ गया, यहाँ गया, बढ़ता चला जा रहा है। कुछ समय बाद ये ऐसी जगह पर आ गया जहाँ से ये 90 बना रहा है। कहाँ गया ये? ये 90 बना रहा है और इस पॉइंट पर आ गया ये P पर। अब हमने आपसे कहा था कि ये, अब यहाँ हमने मान लिया कि वेग B से चल रहा है, तो वेग B से अगर चल रहा है तो फिर हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डायरेक्शन में ये, अब ये हो गया थीटा, तो ये बनेगा B cos theta और ये बनेगा B sin theta, ठीक है ना। डेरिवेट करेंगे तो समय लग जाता है, ये सब हमने करा दिया है आपको, देखा होगा आपने उसमें पूरा डिटेल से, इसलिए जल्दी से फटाफट समय ना खराब करके आप जल्दी से टाइम का यूज कर दें। T equal to U cosec alpha upon G, ठीक है ना। तो T इक्वल टू हो गया u cosec 45 और अपान में g, तो ये रूट टू हो जाएगा, तो T इक्वल टू आ गया u root two, u root two upon g, ये आंसर हो गया डियर। कहां पर है ये रहा। बस इस फार्मूले को याद रखिए, डेरिवेट करेंगे तो थोड़ा समय तो लग ही जाता है, और इसके पहले वाले लेक्चर में है आपके पास पूरा, इसके पहले वाले लेक्चर में आपके पास है, तो वहां से आप देख भी सकते हैं इसको, ठीक है ना। अब नेक्स्ट में आ जाइए डियर। कह रहा है कि एक कण को ऐसे फेंका गया कि क्षैतिज सीमा अधिकतम हो, तो अधिकतम ऊंचाई और क्षैतिज सीमा का अनुपात क्या होगा।
क्षैतिज सीमा अधिकतम हो, ये कह रहा है। तो सॉल्यूशन में r equal to U square sine two alpha upon g, ये मैक्सिमम हो। अगर ये मैक्सिमम है भाई तो sine two alpha equal to one होगा, तो two alpha equal to ninety, तो alpha equal to forty five, ये हम बता चुके हैं आपको, ये हम आपको बता चुके हैं। इसका मतलब है कि जो मैक्सिमम होगा वो होगा यू स्क्वायर अपान जी। चलिए कोई बात नहीं, ये हो गया। अब एक बात और समझिए कि मैक्सिमम हाइट तो केवल तब होती है जब अल्फा 90 होता है, तो वहाँ पर रेंज जीरो होता है, हॉरिजॉन्टल रेंज जीरो होगा, क्योंकि वहाँ गया तो फिर वहीं गिरेगा करके यही माना जाएगा, वो दूसरी जगह नहीं गिरेगा, क्योंकि आपने सीधे फेंका है तो सीधे ही गिरेगा वो आपको। ठीक है ना डियर, ये बात आप समझ गए हैं, ठीक है। अब इसके बाद इसने कहा है कि मैक्सिमम रेंज है तो हाइट अधिकतम कब होगी, उसका अनुपात क्या होगा। तो हाइट अधिकतम 90 मत मान लीजिएगा उसको, इस एंगल पर ही निकालना है, क्योंकि एंगल अलग अलग नहीं होंगे, यही होगा। तो एच मैक्सिमम ये कितना होगा, U square sine square 45 और अपान में टू जी। तो ये साइन स्क्वायर 45 का मतलब वन बाई रूट टू होगा, तो वन बाई टू आ जाएगा। तो U square upon two into two g, मतलब U square upon four g आ गया। अब दोनों का रेशियो निकाल लेते हैं, ये इक्वल टू आ गया एच मैक्सिमम, ये वैल्यू हो गई। अब हमें निकालना क्या है भाई, रेंज एच अपान आर, ये निकालना है। तो रख दीजिए एच की वैल्यू है यू स्क्वायर और अपान फोर जी और अपान में रेंज बाद में लिखना है, तो यू स्क्वायर अपान जी, तो ये तो कट गया यार, यू स्क्वायर यू स्क्वायर, तो वन बाई फोर आंसर आ गया। ठीक है ना, बस ध्यान रखना है कि एंगल अलग अलग नहीं हो सकते, जिस एंगल पर मैक्सिमम निकाला गया उसी को हमें रखना होगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। कह रहा है एक कण को ऊपर की ओर फेंका गया है, एच ऊंचाई तक में उसे कुछ सेकंड लगते हैं, तो इसे दोबारा जमीन पर आने पर कितना समय लगेगा, टी डैश सेकंड में अधिक लगे, तो वही क्वेश्चन हो गया वन बाई, अब इसको नहीं कराने की जरूरत है मुझे, जहाँ पर डैश लिखा है वहाँ टी टू कर दीजिए, पहला टी वन कर दीजिए तो दूसरा भी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, कह रहा है कि 45 पर एंगल पर इतने वेग से फेंका गया है और समकोण पर गति करेगा, वो टाइम क्या होगा। फिर वही क्वेश्चन आ गया। आप देख रहे हैं कि 2011 में क्वेश्चन आया था टीजीटी में और एक सेकंड वाला क्वेश्चन है, तो मैं पहले कर देता हूं, डायग्राम बाद में बनाता हूं मैं, है ना, जिससे आपको लगे कितनी जल्दी होता है ये। T equal to U कॉसेक अल्फा अपान जी। तो टी इक्वल टू यू कितना है? Forty nine into root two और कॉसेक फोर्टी फाइव और अपान में जी। तो ये रूट टू आ जाएगा, तो root two into root two, तो टी इक्वल टू हो जाएगा टी एट और अपान में जी। अब जी की वैल्यू भी रख दीजिए भाई, तो 98 अपान 9.8 तो कट जाएगा, तो 10 सेकंड आ जाएगा। ये आंसर हो गया। सीधे फार्मूले का यूज कर देना है आपको, बहुत जल्दी हो जाएगा, क्योंकि u इक्वल टू आपके पास है 49 इंटू रूट टू और अल्फा इक्वल टू 45। 49 इंटू रूट टू और ये 45, ठीक है ना डियर। वैल्यू सीधे रख देना है, ये डिटेल हम बता भी चुके हैं, ठीक है ना। अब इसमें से यहाँ डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, है ना, एक बार आप बना चुके हैं, ये सामने रहा आपके, ठीक। क्वेश्चन 16 में था ये, और क्वेश्चन कौन सा किया आपने, 17, ठीक है ना, 18 हो चुका है, 19 आपने किया। अब 20 में आ जाइए। क्षैतिज दिशा में 30 अंश के कोण पर इतने मीटर वेग से फेंका गया, तो इसकी रेंज क्या होगी, क्षैतिज दिशा में इसकी रेंज क्या होगी। तो फिर सॉल्यूशन में सीधा आर की वैल्यू आपको निकालना है, R equal to U square sine two alpha और अपान में जी, यही कह रहा है। तो 30 अंश के कोण पर फेंका गया है और 49 का स्क्वायर हो गया ये, और into sine two into thirty और अपान में जी हो गया। साइन 60 हो जाएगा तो रूट थ्री बाई टू आ जाएगा, 49 का स्क्वायर हो गया और ये साइन 60 की value root three by two, two into nine point eight रख दीजिए जी की वैल्यू, कैलकुलेशन मैं इधर कर दे रहा हूँ अब, तो 49 इंटू फोर्टी नाइन और इंटू रूट थ्री और अपान में two into nine point eight, तो 98 कर दिया हमने और एक जीरो बढ़ा दिया इधर, बस। अब इसको कट कर लीजिए, तो यार रूट थ्री बाई सेवन तो नहीं आएगा, ठीक है ना, लेकिन अपान में टू जरूर रहेगा, ये कटने वाला नहीं, ये कटने वाला बिल्कुल नहीं है, इन दोनों में टू है ही नहीं, तो आंसर हो गया सी। मतलब इसका कैलकुलेशन करके लाएंगे तो 245 देख करके भी आइडिया लगा लिया जाता है जल्दी से, क्योंकि एग्जाम में तो हमें जल्दी ही करना है ना।
एग्जाम में तो हमें जल्दी ही करना है ना डियर, समझ में आ गया ना। एग्जाम में जब हमें इतना पता लग गया तो फिर हम टाइम वेस्ट क्यों करेंगे जो है, फ्री टाइम में हम कल मल्टीप्लाई करके कट पिट करके निकाल लेंगे, लेकिन जब अभी हमें जल्दी हो जा रहा है तो हम फिर जल्दी ही करें ना ऑप्शन में वहां पर। तो एग्जाम में ऐसे ही करना है आपको, तभी क्वेश्चन आप 125 पूरे कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए जरा। क्वेश्चन में कह रहा है कि एक Projectile को हॉरिजॉन्टल प्लेन पर थ्री टाइम्स कह रहा है, इसमें अधिकतम ऊंचाई का तीन गुना, यानी फिर वही कॉन्सेप्ट दे दिया। क्या है इसमें, r equal to three h, ये हो गया। तो u square sine two alpha upon में g equal to u square sine square alpha upon two g, three times. अब इसमें से यू स्क्वायर कैंसिल हुआ, जी कैंसिल हुआ, थ्री बाई टू बचा, इधर हो जाएगा two sine alpha into cos alpha और इधर हो जाएगा three by two sine square alpha. तो स्क्वायर कैंसिल हुआ साइन से, तो tan alpha equal to four by three आ गया। Tan alpha equal to four by three. अब इससे क्या मिला भाई, इससे आपको क्या मिल गया, ये मिला आपको परपेंडिकुलर, ये मिला आपको बेस, तो हाइपोटेनस फाइव आ गया, हाइपोटेनस फाइव आ गया। अब आपको निकालना क्या है, मैं इधर लिख देता हूं, आपको निकालना है sine alpha. Sine alpha equal to हो गया four by five, perpendicular upon hypotenuse. Cos alpha हो गया थ्री अपान फाइव, ये हो गया। अब क्वेश्चन में आपको आर चाहिए, क्वेश्चन में ये पूछ रहा है, नहीं नहीं नहीं, टाइम ऑफ फ्लाइट पूछ रहा है भाई, टाइम ऑफ फ्लाइट पूछ रहा है, तो t equal to two u sine alpha और अपान में जी। तो साइन अल्फा की वैल्यू फोर बाई फाइव है, तो यहां रखिए four by five, four to जा eight u upon five g, eight u upon five g answer हो गया, ये हो गया डियर, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि 100 मीटर ऊंचे टावर के शीर्ष से एक गेंद 10 मीटर के सेकंड से फेंकी जाती है, तो जमीन तक पहुंचने में इसको, ठीक है ना, जमीन तक पहुंचने में 5 सेकंड का समय लगता है, तो फिर एंगल क्या होगा इसका, ठीक है ना। तो देखिए ध्यान से, ये 100 मीटर ऊंचा टावर हो गया, 100 मीटर ऊंचा टावर हो गया, मीटर ऊंचे टावर की शीर्ष से गेंद इतने वेग से फेंकी जाती है। अब फेंकी जा रही है नीचे की ओर या ऊपर की ओर, कहीं भी फेंकी जा रही होगी, तो इसमें क्वेश्चन में कह रहा है, लेकिन क्वेश्चन में ये पूछ रहा है कि एंगल कितना होगा। इसका मतलब है कि ये फिर फेंकी गई है Projectile के फॉर्म में, है ना, Projectile के फॉर्म में ऐसे फेंकी गई, ऐसे फेंकी गई और आकर के नीचे गिरेगी ये यहाँ पर, ठीक है ना। तो हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी होगी you cos alpha, ठीक है ना। वर्टिकल वेलोसिटी होगी इसकी, जैसे यू वेग से फेंकी गई है वेग से, तो वर्टिकल वेलोसिटी क्या होगी, you sine alpha ऊपर की ओर। तो फिर नीचे की ओर क्या हो जाएगा, माइनस you sine alpha, नीचे की ओर माइनस साइन अल्फा। अब हमें नीचे की ओर ही तो चाहिए, क्योंकि पांच सेकंड में नीचे की ओर चली जाती है, नीचे पहुंच जाती है। तो फार्मूला फिर हम लगाएंगे h equal to U T minus, नीचे की ओर जा रहा है हाफ जी टी स्क्वायर, इसको लगाएंगे हम, ठीक है ना। तो h इक्वल टू हंड्रेड होगा, u कितना है हमारे पास दस मीटर पर सेकंड का, तो माइनस टेन इंटू, ठीक है ना डियर, माइनस टेन और यू टी की वैल्यू है हमारे पास फाइव, लेकिन अल्फा का यूज करना होगा ना हमें, माइनस टेन साइन अल्फा ये हो जाएगा नीचे की ओर, प्लस वन बाई टू और जी, तो जी की वैल्यू है टेन और टी की वैल्यू है फाइव का स्क्वायर, और यहाँ भी है फाइव, इस जगह भी फाइव रहेगा, minus ten sine alpha into five, क्योंकि यू टी है ना, तो यू की वैल्यू है minus u sine alpha, u की वैल्यू टेन है हमारे पास, ठीक है ना, ऊपर की ओर ये u इक्वल टू टेन है, ये ये वैल्यू आ गई डियर इसमें से। अब ये हो गया टू फाइव जो टेन, ठीक, ये हंड्रेड है, इसको इधर ले आइए तो ये पचास आ जाएगा, पचास into sine alpha equal to ये कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस हो जाएगा, एक सौ पच्चीस माइनस सौ ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, ठीक है ना। मतलब आप ये ध्यान रखिए कि जब ऊपर की ओर वेलोसिटी जा रही है u, तो नीचे की ओर माइनस यू हो जाएगी। तो आपने ऊपर छत से आपने फेंक दिया ऐसे, तो ऊपर की ओर वेलोसिटी, यानी क्वेश्चन में कह रहा है कि पांच सेकंड में धरती पर पहुंच जा रहा है, इसका मतलब वर्टिकल डिस्टेंस कवर करने में पांच सेकंड लगे, तो केवल वर्टिकल का यूज करेंगे, हॉरिजॉन्टल से कोई लेना देना नहीं है। तो ऊपर की ओर you sine alpha है तो नीचे की ओर माइनस you sine alpha हो जाएगा बस। अब ये देखिए फिफ्टी आ गया, तो फिर ये साइन अल्फा इक्वल टू हो गया twenty five upon fifty sine alpha equal to one by two, तो अल्फा इक्वल टू थर्टी आ गया, थर्टी डिग्री आ गया डियर, <clears throat> ठीक है ना। सिंपल सा कॉन्सेप्ट था बिल्कुल। हाँ, ना दिमाग में हो पहले से आपके, ना तैयार किया हो तो नहीं हो पाएगा। 2002 में पूछा गया था ये। अब आ जाइए नेक्स्ट में, क्या पूछ रहा है इसमें कि एक कोण को अल्फा कोण से किसी Projectile को फेंका गया तो अधिकतम ऊंचाई क्या होगी। दोबारा फिर से पूछ लिया उसने यही, है ना, कितना सिंपल सा क्वेश्चन। तो डायरेक्ट फार्मूले भी पूछ सकता है वो, आप ये ध्यान रखिएगा, डायरेक्ट फार्मूले भी पूछ सकता है। क्वेश्चन में कह रहा है कि दो गेंदों को 60 और 30 पर एक ही दिशा में फेंका जाता है, यदि वो समान ऊंचाई प्राप्त करें तो प्रक्षेपण के वेग का अनुपात क्या होगा। समान ऊंचाई पर पहुँचते हैं दोनों एक साथ ही, मतलब ये कि आपने यहाँ से फेंका एक को, ठीक है ना, एक को आपने फेंका है 60 पर, यहाँ गया 30 पर, दूसरे को आपने फेंका है 60 पर, ठीक है ना, दूसरे को आपने 60 पर फेंका है, तब भी वो जो है यहीं से, ठीक है ना, यहीं आकर के गिरेगी। ऐसे मान लीजिए इसमें से ये ऊंचाई दोनों की बराबर है, ठीक, ऊंचाई दोनों की बराबर है। इसका एंगल है 30, इसका एंगल है 60। ये 30 डिग्री पर फेंका गया, ये 60 डिग्री पर फेंका गया, लेकिन H one equal to H two दोनों की ऊंचाई बराबर ही है इस जगह, ठीक है ना। तो फार्मूला लगा दीजिए, एच वन इक्वल टू हो गया यू स्क्वायर, ठीक है ना, दोनों को एक ही बिंदु से फेंका जाता है, ठीक। तो प्रक्षेपण वेग तो हम यू वन मान लेते हैं, तो sine square thirty degree upon में टू जी। एच टू कितना होगा, U two square sine square sixty upon two g. अब दोनों की हाइट इक्वल है ना, H one equal to H two है, तो जब दोनों को इक्वेट करेंगे तो डियर यहाँ पर ये देखिए क्या बन गया, यू एन स्क्वायर और साइन थर्टी की वैल्यू वन बाई टू है तो वन बाई फोर हो जाएगा। U N square into one by four यहाँ आएगा, फोर अपान में हो जाएगा तो एट जी हो जाएगा अपान में, ठीक है ना। ये हम जो निकालने जा रहे हैं, ठीक, इसका रेशियो निकाल रहे हैं, H one equal to H two कर दिया हमने, H one equal to H two, ये पहला रहा। दूसरा, दूसरा निकाल रहे हैं हम यू टू, साइन सिक्सटी है तो रूट थ्री बाई तो थ्री बाई फोर हो जाएगा, तो U two square into sine sixty यानी फोर अपान में फोर टू एट एट जी, यहाँ थ्री आ जाएगा। तो दोनों का रेशियो में ये तो एट जी और एट जी तो कैंसिल हो गया। अब ये है यू वन और यू टू थ्री, तो इसमें बन जाएगा U one upon U two, ठीक है ना, equal to one ratio root three, one ratio root three बन गया वो, ये आंसर हो जाएगा इसका। ठीक है साथियों, अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। अगला कह रहा है कि महत्तम ऊंचाई का चार गुना है, ठीक है ना, परास। तो ये हो चुका है क्वेश्चन, एक बार रिपीट हो गया है, मुझे लग रहा है कि कहीं पर था चार गुना है, तो कहीं पर भी होगा फिलहाल, ये आप देखे होंगे शायद यही आ रहा होगा, ठीक है ना। चार गुना करेंगे परास महत्तम ऊंचाई का तो यही आ जा रहा है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन पर, ये भी एक रिपीटेड क्वेश्चन है, दो गुना ऊंचाई का, तो अभी अभी आपने किया ही है इसमें, five U square upon four G, ठीक है ना। एक कण को यू वेग से फेंका जाता है, क्षैतिज पर इसका सबसे बड़ी ऊंचाई यानी महत्तम ऊंचाई का दो गुना, ठीक है ना। तो ये वाला भी देखिए, ये रिपीट हुए, मैं केवल इसलिए दिखा रहा हूं कि ये क्वेश्चन कैसे रिपीट हुए हैं, देखिए <clears throat> ये कैसे रिपीट हो जा रहे हैं, सेम चीज जो बड़े आराम से कर सकते हैं। क्वेश्चन में कह रहा है कि 60 डिग्री पर, ठीक है ना, अनुपात इतना है, प्रक्षेप, एक प्रक्षेप जिसका प्रक्षेपण कोण इतना है, ठीक है ना, the ratio of the range on horizontal plane and the time of flight of a projectile whose angle of projection is 60 degree, 5 ratio 2 है, तो वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन क्या होगी, ठीक है। तो क्वेश्चन में सीधे कह रहा है कि प्रक्षेप कोण इतना है, ठीक है ना, क्षैतिज तल पर सीमा और उड़ान के समय का अनुपात यानी R upon T equal to है फाइव अपान टू, तो आर की वैल्यू रख दीजिए, यू स्क्वायर, यू स्क्वायर, ठीक है ना, into sine, sine sixty degree कह रहा है तो sine two alpha, two into sixty degree upon में जी, और इसके साथ अपान में फिर टी, तो टू यू साइन अल्फा यानी सिक्सटी डिग्री और अपान में जी, तो ये जी और जी तो कैंसिल हो गया, ठीक है ना, ठीक। प्रक्षेपण वेग निकालने की बात कह रहा है तो यू और यू भी कैंसिल हो गया, ठीक है। अब इसका रेशियो भी कितना कह रहा है, फाइव बाई टू कह रहा है, तो यहां देखिए साइन सिक्सटी वन ट्वेंटी की वैल्यू हो जाएगी वन एट्टी माइनस सिक्सटी यानी रूट थ्री बाई टू, ये आएगा u root three by two, ठीक है ना, इसका आ जाएगा, जी तो कट चुका है। यहां पर है साइन सिक्सटी तो root three by two, two two cut जाएगा तो रूट थ्री आ जाएगा, यहां पर हो जाएगा अपान में रूट थ्री, Equal to five by two तो टू और टू कट गया, रूट थ्री और रूट थ्री कट गया तो u equal to आ गया फाइव सेंटीमीटर पर सेकेंड, ये बन गया। ठीक है डियर, ये आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में ये फिर वही फार्मूला है अभी अभी जो आपने पढ़ा। ठीक, हाँ एग्जैक्टली देख रहे हैं आप कई कितने क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितने क्वेश्चन इसमें से रिपीट हो जा रहे हैं। अब इसमें कह रहा है कि ऊंचाई एच के टावर को शीर्ष से इतने वेग से एक साथ फेंका गया, ठीक है ना, इतने वेग से इसको फेंका गया है क्षैतिज रूप से, तो निचले भाग से होकर कब टकराएगा, यानी निचले भाग में कब टकराएगा, आपको ये निकालना है। ठीक है ना। तो अब डियर इसमें से क्या करना है आपको, ये और ये, ये दो क्वेश्चन, हाँ तो ये वाला हालाँकि बहुत बड़ा नहीं है, छोटा सा क्वेश्चन ये भी है। कह रहा है एच ऊंचाई का एक टावर है, उसके शीर्ष से इतने वेग से के साथ एक पत्थर क्षैतिज दिशा में फेंका जाता है और जहाँ ये टकराएगा निचले भाग से वो मैक्सिमम रेंज होगा। ठीक है ना, देख लीजिए एच ऊंचाई का ये है, यहाँ से जो है फेंका गया तो यहाँ पर गिरा, तो फिर मैक्सिमम रेंज होगा ये आर मैक्सिमम ये होगा, यहाँ पर गिरा, इस वेग से ये फेंका गया, u equal to root two G H. तो आर मैक्सिमम होता क्या है भाई, आर मैक्सिमम होता है यू स्क्वायर अपान जी, ये होता है, और यू स्क्वायर अपान जी के लिए यू स्क्वायर वो रहा टू जी और अपान में जी कट गया जी, तो आंसर आ गया टू एच, ये आंसर हो गया। बिल्कुल छोटा सा क्वेश्चन था ये, ठीक है ना। मैक्सिमम रेंज का फार्मूला ये है, इस वेग से फेंका गया उसको रख दिया जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए डियर। अब यहाँ पर जो है हमने आपको बताया था कि पथ का समीकरण मैंने सिखाया था बनाना आपको कि y equal to x tan alpha अगर कॉमन ले लें तो one minus x by r बचता है। और यहाँ से जरा देखिए y equal to a x common ले लें तो one minus b upon a x बचता है। अब आपके सामने दिख रहा है, कंपेयर कर दीजिए, एक लाइन का क्वेश्चन है, compare one and two, one and two, एक लाइन में कंपेयर कर देना है आपको। तो क्या हो रहा है, ये वन बाई आर One by R equal to B upon A, तो फिर आर इक्वल टू हो गया ए अपान बी। ये लीजिए डियर, मैं इतना लिखा चुका हूं आपको उसमें कि आपको देर नहीं लगेगी, तुरंत ही आप कर सकते हैं। हाँ, नहीं अगर आप ऐसे सीख पाए हैं तो एक बार फिर से पढ़िएगा, और अगर ऐसा नहीं करे तो फिर डिस्टरबेंस आपका ही होगा, नुकसान फिर आपका ही होगा, ठीक है ना। ये फिर आपको समझना है उसमें से कि क्या कहां पर गलती हो रही है, किस वजह से ऐसा दिक्कत हो रहा है, ठीक है ना डियर। चलिए, ये मैंने आज का लेक्चर आपके लिए कंप्लीट कर दिया। ये दोनों लेक्चर ही महत्वपूर्ण हैं। अगर आपने इसको पूरा बढ़िया से पढ़ लिया होगा तो नेक्स्ट एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आप अच्छा क्वेश्चन कर पाएंगे। और इसी के साथ ढेर सारी शुभकामनाएं आपको, और मिलते हैं फिर हम डियर नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।